पीने के पानी का शुद्धिकरण करने के अलग-अलग और आसान तरीके अपनाए जाते हैं आईए इस वीडियो के माध्यम से इन तरीकों को समझते हैं पानी उबालना पानी को उबाल कर पिटानू रहित करने का तरीका हमारे पुर्खों से चला आ रहा है ये तरीका आज भी लाकों नोग अपनाते हैं पीने के पानी को किसी बड़े बरतन में रखकर गरम करें जब पानी तेज गरम होकर उबलने लगे तो उसे लगभग पाँच मिनट तक ऐसे ही उबलने दें उसके बाद पानी को ठंडा करनी के लिए रख दें इससे पानी में मौजो सारे किटानू मर जाते हैं और पानी पीने योगे हो जाता है पानी में फिटकरी का प्रयोग पीने के पानी को साफ करनी का यह एक आसान और सस्ता तरीका है फिटकरी से पानी साफ करनी के लिए पहले हाथ दो लें उसके बाद फिटकरी पानी की मात्रा के हिसाब से लेकर पानी में घुमाएं ध्यान रखें कि पानी जब हलका सफेब दिखने लगे तो फिटकरी घुमाना बन कर दें फिटकरी को कपड़े में लपेट कर भी पानी में घुमाया जा सकता है इससे पानी में मौजोद गंदगी बरतन के तले में बैठ जाएगी और पानी पूरी तरह साफ हो जाएगा पानी में क्लोरीन की गोलियों का प्रयोग पानी को साफ करनी के लिए क्लोरीन का काफी इस्तिमाल किया जाता है आम तोर पर धरों में आने वाले पानी को भी क्लोरीन से साथ किया जाता है बाजार में क्लोरीन की गोलियां आसानी से उकलब्ध होती है उन्हें डाल कर पानी साथ किया जाता है इस वार्ट का ध्यान रखें कि क्लोरीन की गोलियां डालने के बार पानी को आधा घंटे तक इस्तेवाल ना करें अलग अलग चर्णों पर शुद्धी करण अलग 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 चर्णों पर शुद्धी करण करना यह पानी को साफ करने का एक बहतर तरीका है ये बिना बिजली के उपयोग में लाया जा सकता है और इसकी लागत भी कम होती है देखने में ये पारंपरिक फिल्टर की तरह लगते हैं इसमें पानी कई चर्णों में साफ होता है पहले प्री फिल्टर प्यूरिफिकेशन होता है उसके बाद एक्टिवेटिड कार्बन प्यूरिफिकेशन किया जाता है फिर पानी से हानिकारक किटानों खत्म किये जाते हैं और सबसे अंद में पानी की गुणवर्ता को बरकरार रखने के लिए उसका स्वार बहतर किया जाता है आर ओ मशीन आज कल कुछ घरों में पानी साफ करने के लिए आर ओ मशीन लगाई जाने लगी है लेकिन सामाने लोग पानी साफ करने के लिए आरो का खर्शा नहीं उठा सकते हैं ये थोड़ा महंगा उपाय होता है घर में पीने के पानी के बर्तनों का इस्तेमाल करते समय इन बातों का हमेशा ध्यान रखें हर दिन पीने के पानी का बर्तन साप धोएं पानी के बर्तन हमेशा ढप कर रखें पीने के लिए पानी लेते समय बर्तन में हाथ डुबो कर पानी कभी भी ना निकाले बल्कि पानी निकालने के लिए साफ सुत्रे और लंबे टंडी वाले गिलास का इस्तेमाल करें आश्रह है कि इस वीडियो से मिली जानकारी आपको पसंद आई होगी आप इन उपायों का प्रयोग अपने घरों में जरूर करें और अपना और अपने परिवार के स्वास्थे का खयाल रखें ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण वीडियो लेकर हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए आपका और आपके बच्चों का खयाल रखें धन्यवाद